हेलो फ्रेंड कैसे हो आप सब उमेद करते हो आप पर चनल फ्रेंड तो पिछले वीडियो में मैंने आपको यह फूल बनाना शिक्कायता फ्रेंड आज हम इसी फूल का यूज करेंगे तो देखे मैंने यह कुछ फूल बना ली है यह मेरे चार पीस है इस तरीके से तब हम इनको आपस में जोइंट करेंगे यानि कि हमें यह एक परटी बीच में चाहिए इस तरीके से अब यह हो गया Fünds ऐसे फिर हम इस फूल को यहां जो जोइंट करेंगे तो दोनों पट्टी एक फुल में एक पट्टी adjust हो गई ऐसे ही फिर हम इसको करेंगे यह देखे तो यह भी हो गया फिर हम एक फुल लेंगे इसको भी जोंट करेंगे और इसके साथ यह वाली पट्टी जोंट कर देंगे तो यह हमें 5 है चाहिएगी फ्रेंड्स एक, दो, तीन, चार और ये पाँच तो चार फूलों के साथ पाँच पैट्टी से एंगे तो यह हो गया यह हमने कुछ पीस काटके रखके हूं है फ्रेंच जिसकी लंबाई 4 इंच है वह चड़ाई 6 इंच है और चपीस काटके रखकें तो इसकी भी सेम लेंथ है और यह दो दो इंच की हमने बड़ी बड़ी स्टैप पट्टी काट ली है जो हम डिजाइन के अनुसार यूज करेंगे तो यह हो गया फ्रेंट्स एक पीस मैंने यह ले लिया है जिसे हम यह डिजाइन इसके उपर सिलेंगे तो आज मैं इसका जो हमारे घर में LED TV होते है यह स्मार्ट TV होते है उसके लिए हम मैं कवर बनादा सिखाऊंगे फ्रेंट्स तो हमने एक यह ले लिया और यह यह जो हमारा पीस है यह मैंने अपने टीवी के हिसाब से नाप लिया है फ्रेंट्स आप भी जब भी सिलें तो अपने हिसाब से नाप लिजिएगा तो उसी हिसाब से आप यह डिजाइन सेट किजिएगा तो यह हो गया फ्रेंट्स अब हम क्या करेंगे सबसे पहले हम इन फूलों को जोइंट करेंगे तो मैंने जो जो पीस में इस्तमाल करूंगी वो मैंने आपको दिखा दिये तो हम इनको जोइंट कर लेते आपस में फिर मैं आपको आगे का दिखाऊंगी देखे फ्रेंट्स मैंने जोइंट कर लिए हैं प्रइप है आप हम क्या करेंगे यह जो यूदिः इसको समस्क्राइज में कि अब हमें इस प्रियां इस्तिमाल करना है जितने हमारा जोंट्аб इनल फ्रेंड्स इस पर हम क्या घरेंगे अई यहां लेंगे तो हम यह वाले पीस लें अर्थ इस तरिके से ब एक पीस यह वाले लगाएंगे तो एक पीस यह वाले लगाएंगे यह देखे इस तरीके से ताकि हमारा एक डब्बे डब्बे की तरह जॉइन दिखाई दे इस तरीके से तो यह हम इस तरीके से कर लेते हैं मैंने आपको डिजैन दिखाई दिया है अब हम इसको सी लेंगे जैसे कि मैंने बताया आपको यह बेरना डाली है पैस यह हमार हुगी अब जैसे हैं हमारी दो लाइन दिख री हैं हमें जितनी जलत पड़ी है वितनी ही लाइन जोड़नेगे फिलाल के लिए मैं इस पर दो ही लाइन जोड़नें कि उससे जर जादा नहीं जोड़नें त्याह ईवाई करके चो फिल लेंगे तोफ दोनो पठीक से नहीं प्रड़ियेंगे को एक डारेक्शन में सिल देंगे तो मैं आपको सिल के दिखाती हूं तो देखे फ्रेंड्स मैंने जॉइंट कर लिया है अब हम इस पट्टी को इसके उपर रखेंगे और सिधे स्लाई लगा देंगे तो मैं सिल लेती हूं तो देखे फ्रेंड्स मेरा जुड़ गया है अच्छी तरीके से जॉइंट हो गया है अब हम क्या करेंगे अब हम इसके नीचे वह दूसरा पीस रखेंगे तो मैं रख लेती हूं दूसरा पीस आप चाहें तो पहले इस इस वाले कपड़े पर collecting का इस्तमाल कर सकते आहां जिसे कि यह और अच्छी तरीके से जुड़ जाए और बिल्कुल सफाई से दिखाई दें तो मैं इसको डारेक्ट इसको शिल बीचांगी उपर मैंने खबड़ा भी जाल लिया है अब हम जगा-जगा पनेपकर देंगे और हम इसे को crest करेंगेगे क्रिम कलर तो पहले इसको पिन अप कर लेती हूं फिर आपको दिखाती हूं यह देखे फ्रेंट्स मैंने जग जगा पिन अप कर लिया है अब हम इसको लाइन करके इनको डब्बे-डब्बे करके सिल लेंगे तो पहले हम सीधी-सीधी लाइन इन पर लगा लेंगे फिर हम इस तरीके से लाइन लगा लेंगे तो जैसे भी आपसे सिला जाए फ्रेंड्स इस कपड़े को हमें इसके उपर जॉइंट करना है तो मैं आपको जॉइंट करके द्jam नियुक्त को अि स Theyibo आत्कुन मुट रहेंगे आपने दील सिल लिए अदेके अर्षय तरही मेरा दे अछे तरीके से सिल गा ही मेरा अब हम क्या करेंगे अब हम चारो और को भूंड के पटी जोइंट करेंगे तो मैंने आपको बदाया था है के मैंने बहुत और फिर हम बाद में ऊपर से लेंगे तो पहले में पट्टिया निकाल जाते हूं फिर आपको दिखाते हूं तो देखे फ्रेंट्स मैंने अपनी चार पट्टे ले ले हैं तो यह हमारी बड़ी है पट्टी है तो इसे हम साइड में सिलेंगे तो पहले हम इसका इस्तमाल कर ल है क्योंकि यह में दो इंच की पट्टिया है हमें चोटी-चोफी किनारी ही नहीं है तो मिया थोड़ा-थोड़ा सुद लेंगे तो मैं यहाँ पर रींगे फ्रेंड तो मैं jan啦 देगो है देहिए यह मैंने फितडी जोईंट कर ली है हम इस पट्टी को इस तरह किसा फोल्ड करके यहां जोइंट कर देंगे इस तरीके से तम यहां सिल लेंगे तो देखें हमें इस तरीके से सिलना है फ्रेंड्स हमें ज्यादा चोड़ी पट्टी नहीं लेनी है हमें इस तरीके से सिलना है ताकि हमारी छोटी सी किनारी दिखाई दे तो मैं इसको भी कंप्लेट कर लेती हूं फिर हम ऐसे ही हम यह वाली पट्टी भी इसी तरीके से जोइंट करेंगे तो मैं इसे लेती हूं फिर मैं आपको कम्प्लेट करके दिखाती हूं तो यह देखे फ्रेंट्स मेरी यह किनारी जुड़ गई है तो यह हो गया फ्रेंट्स देखे सारो तुर्प से जुड़ गई है अब हम क्या करेंगे अब उपर हम यहां से चार इंच नापेंगे और यहां से चार इंच नापेंगे तो हम यहा क्या करेंगे अब हम दो बप्टिया लेंगे देखें बने अब इसमें क्या करेंगे यह पत्टिस है और जो वहारा एक स्ट्रा बहुत हुप Sum couple क्ट कर लेंगे इस तरीके से यह पत्टि ऐश्ग करनी है इस टरीके सkenो थैस्ट तरीके से हम फॉल्ड कर लेंगे कि अबए यहांं पर हम सिल देंगे तो में दोनों पट्टी में न पर प yapıyor है अब हम क्या करेंगе अब हम इसे उल्टा करेंगे यह जिसे हमारे फुल उपम और छींग, और जैसे मैंने बताया था अमने निशान लगाना है तब हमें इस तरीके से इसको पहले यहां से तोड़ा फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद यह जिसे हमारा निशान 4 इंच का रहा है तो इसको हम यहां लगाएंगे इस तरीके से और जो चार इंच का निशान मरा यहां आ रहा है तो हम इसको भी यहां फोल्ड कर देंगे फोल्ड करके हम यहां से सिलना है फ्रेंड्स तो देखे इस तरीके से तो हम ऐसे इसको यहां सिल देंगे और ऐसे यहां सिल देंगे तो देखे फ्रेंट्स इस तरीके से हम यहां सिल देंगे और यहां सिल देंगे चार-चार इंच की दूरी पर ऐसे हम इधर कर लेंगे फ्रेंट्स यह हो गया तो हम इसको सिल लेते हैं तो देखे फ्रेंट्स मेरा यह पीछे जोइंट हो गया है इस तरीके से हमें इसको सिलना तो यह इस तरीके से हो गया और इधर का भी इस तरीके से हो गया तो अब मैं आपको यह टीवी पर लगा के दिखाते हुए मेरे टीवी पर बिल्कुल अची तरीके से तो ऐसे डीजाइन पर हमें कुछ न कुछ यूद जरूर करना चीए तो देखें कितना कुछ लग रहा है तो आप भी ऐसे डीजाइन बनाईए और मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंस कीजिए और हाँ मेरे चै झाल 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 झाल